Hey guys, welcome back to weekly updates. तो आज के Weekly Update जो है वहाँ पर हमेशा की तरह हम पूरे वीक का रिकैप देखेंगे, बिकॉज वी अंडरस्टैंड आप अपनी लाइफ में काफ़ी बिजी रहते हैं, एट टाइम्स इंपॉर्टेंट news और इवेंट जो है वो मिस हो जाते हैं, लेकिन crypto मार्केट ऐसा है यहाँ पर अपडेटेड रहना इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीकली सीरीज हमने आप लोगों के लिए स्टार्ट करी है ताकि वीक की जो भी इंपॉर्टेंट news और इवेंट्स है उसका पूरा रिकैप आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाए। लेकिन हम वीकली रिकैप देखें उससे पहले हम यहाँ पर bitcoin का थोड़ा सा price एनालिसिस करते हैं। सो, इस वीक की ओपनिंग फिर से हमको $17,000 के नीचे देखने को मिली, जहां पर प्रीवियसली हमने आपसे शेयर किया था कि करंटली अगर आप देखोगे चार्ट्स में हमको एक बेरिश फ्लैग बनता हुआ देखने को मिल रहा है, जो इन अ वे अगर प्ले आउट करता है एंड हमारा लोअर ट्रेंड लाइन जो है अगर वो ब्रेक होती है, so there can be a possibility कि हम 13,500 या थोड़ा सा उसके नीचे आसपास here we can go. But ये होने के लिए पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि एक मैसिव FUD जो है हमको यहाँ पर देखने को मिले। बट अभी के लिए price जो है करंटली ट्रेंड लाइन पे ही ट्रेड कर रही है, तो it is going to be important. And अगर आप देखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं crypto इंडिया की पैटर्न चीट शीट आप देखेंगे तो यहाँ पर आप पैटर्न्स देख सकते हैं, कौन से रिवर्सल पैटर्न होते हैं, बुलिश पैटर्न होते हैं, बेरिश पैटर्न होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं ये बेरिश फ्लैग पैटर्न है। ये बेसिकली करता ये है कि price के अंदर एक फॉल हमको देखने को मिलता है एंड उसके बाद थोड़ा सा अप ट्रेंड में price ऊपर की तरफ जाती है, कंसोलिडेशन, और फिर फर्दर नीचे ब्रेकआउट होता है। जो करंटली अगर आप देखोगे चार्ट्स के अंदर तो यहाँ पर हमको सेम ही चीज़ देखने को मिल रही है। price देखिए नीचे ब्रेकडाउन करी, ऊपर की तरफ मूव करी एंड अब नेक्स्ट मूव की पॉसिबिलिटी यहाँ पर है। एक चीज़ जो और होती है जब हमको ये बेरिश फ्लैग देखने को मिलता है, जिसको आप मैच कर सकते हो देखने के लिए कि एक्चुअली में इज इट राइट और नॉट, तो उसके लिए आप अगर यहाँ पर वॉल्यूम को पुल अप करोगे to look at the volume, तो यहाँ पर हमेशा आपको ये चीज़ नोटिस करनी है कि जब आपको ऐसा बेरिश फ्लैग बनता हुआ देखने को मिलता है तो यहाँ पर कैंडल्स अभी क्या कर रही है, ये करंटली मूव कर रही है ऊपर की तरफ, मतलब price ऊपर की तरफ जा रही है, लेकिन यहाँ पर वॉल्यूम क्या कर रहा है, वॉल्यूम अगर आप देखोगे नीचे की तरफ जा रहा है। तो वॉल्यूम और कैंडल्स का मूवमेंट हमेशा साथ में होना चाहिए, जब नहीं है इसका मतलब समथिंग इज रॉन्ग। एंड उसी के लिए अगर आप वॉल्यूम की चीट शीट देखोगे crypto इंडिया की, तो यहाँ पर आप देखो अगर price ऊपर जा रही है लेकिन यहाँ पर वॉल्यूम जो है वो नीचे की तरफ जा रहा है, that means up trend not supported by volume, मतलब वो वॉल्यूम जो है दैट इज मिसिंग। तो अगर एक्चुअली में price को ऊपर की तरफ जाना है तो वहां पर होना क्या है कि price एक तो ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करे एंड यहाँ पर वॉल्यूम जो है वो भी ऐसे बढ़ा है, तो अगर वो आए देन यू नो कि हाँ ये बेरिश फ्लैग जो है वो कैंसिल यहाँ पर हो चुका है। लेकिन इफ दिस कंटिन्यूज, price यहीं पर स्ट्रगल करती है, then you need to be careful.
तो आई होप इससे आपको कुछ यहाँ पर सीखने को भी मिला है। बट ओवरऑल अगर हम यहाँ पर अब ये बात करें कि ठीक है, अगर यहाँ पर ये बेरिश फ्लैग बन भी रहा है, इसका ऑपोजिट होने के लिए क्या हमारे लिए रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए एक ही रिक्वायरमेंट है जो काफ़ी हफ्तों से पेंडिंग चल रही है, दैट इज़ कि bitcoin की price यहाँ पर 300 weekly moving average which is currently around $18,200, इसके ऊपर हमको वीकली क्लोज देखने को मिले। लास्ट अगर आप देखोगे तो लास्ट हमको यहाँ पर जो रीटेस्ट है वो देखने को मिला, जिसके बाद एक जो कैंडल बनी है दिस इज नॉट गुड. अगर आप वीकली में ये कैंडल देखोगे जो इस बार की क्लोज हुई है, आप देख सकते हो price में यहाँ पर जंप तो आया था, लेकिन जंप आते ही हमको जो रिजेक्शन है कहाँ से देखने को मिला, 300 वीकली मूविंग एवरेज, जिसको हमको ब्रेक करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड उसके बाद अगर आप देखोगे इस वीक की कैंडल जो है अभी ओपन हुई है, वी लेफ्ट टू सी ये वीक भी किस तरह से यहाँ पर जाता है। बट ओवरऑल अगर ये बेरिश फ्लैग को कैंसिल भी करना है, इट्स इंपॉर्टेंट bitcoin की price 300 वीकली के ऊपर आए, तब हम थोड़ा सा पॉजिटिव मान सकते हैं। तब तक बाकी जो रेड अलर्ट और ये खतरे की घंटी है वो अभी यहाँ पर बजती रहेगी। तो आई होप इस update से थोड़ा सा आपको कुछ यहाँ पर सीखने को भी मिला है एंड ये जो चीज़ें हैं अब आप खुद भी प्रैक्टिस कर सकते हैं एंड आने वाले टाइम पे कभी आपको चार्ट में कोई बेरिश फ्लैग दिखता है किसी और चार्ट में भी, तो you will be able to identify. तो ये हो गया bitcoin का update. बाकी what are your view points, do let us know in the comments. लेकिन अब नेक्स्ट मूविंग ऑन इस वीक के इंपॉर्टेंट news और इवेंट जो है उसको हम यहाँ पर देखते हैं। अब सबसे पहले अगर हम देखेंगे एसबीएफ सैम को फाइनली यहाँ पर बहामास के अंदर अरेस्ट कर लिया गया है। अगर आप देखेंगे ये अरेस्ट एक दिन पहले हुआ जहां पर उनको यूएस हाउसिंग कमेटी के अंदर जाके टेस्टिफाई करना था। एसबीएफ ने यहां पर बेल के लिए भी अप्लाई किया, लेकिन वो भी यहां पर रिजेक्ट हो गई। अगर आप देखोगे वैसे बहामास को माना जाता है कि टैक्स हेवन के लिए एक अच्छी कंट्री है, लेकिन बहामास दुनिया के सबसे वर्स्ट प्रिजन के लिए भी जाना जाता है। लेकिन एसबीएफ के अरेस्ट होने के बावजूद भी यहाँ पर यूएस के अंदर हियरिंग हुई थी, जहां पर जॉन रे जो करंट सीईओ है FTX के, और अभी वो जो लिक्विडेशन है क्रेडिटर्स को पैसे रिफंड करने हैं उस चीज को पूरा ओवरलुक कर रहे हैं, वो वहां पर प्रेजेंट थे और कुछ फाइंडिंग्स हैं जो यहाँ पर सामने निकल के आई। अकॉर्डिंग टू एसबीएफ, उनकी टेस्टिमनी के अकॉर्डिंग उनका बोलना यह है कि सीजी जो Binance के फाउंडर और सीईओ हैं, उनके नेगेटिव पीआर के कारण यहाँ पर FTX का डाउनफॉल हुआ। ऑल्दो हियरिंग के अंदर जॉन रे ने ये चीज बोली कि FTX CZ के ट्वीट करने से पहले ही यहाँ पर इंसॉल्वेंट था। साथ में ये चीज भी क्लियर हुई कि FTX US के यूजर्स के पैसे रिफंड होने के चांसेस ज्यादा है कंपेयर टू FTX.com। साथ में SBF ने गैरी वैंग को अक्यूज किया कि उन्होंने मिलियन ऑफ डॉलर्स बहामा की अथॉरिटीज को ट्रांसफर किए थे। साथ में SBF ने खुद यहाँ पर काफी सारे लोन एलामेडा और FTX से लिए थे, जहां पर खुद वो इशूअर भी थे और रिसिपिएंट भी थे, तो खुद ही साइन करके खुद ही को खुद को लोन यहाँ पर दे रहे थे। साथ में उनके जो पेरेंट्स हैं उनको भी यहाँ पर मनी रिसीव हुआ था। अब ये तो कुछ इन्फॉर्मेशन है जो फर्स्ट डे ऑफ टेस्टिमनी में यहाँ पर निकली, लेकिन सेकंड डे की टेस्टिमनी के अंदर केविन ओलेरी ने यहाँ पर Binance को लेकर कुछ कमेंट्स किए।
Binance is a massive, unregulated global monopoly now. They put FTX out of business.
अब ये स्टेटमेंट आने के बाद सीजी की तरफ से भी यहाँ पर रिस्पॉन्स आया, जहां पर उन्होंने केविन ओलेरी को लायर बोला।
Um, I think Calvin's a liar. So um, I think he's lying about, about a bunch of stuff.
So that's his problem.
Okay, but
To us, we want to be transparent.
But anyways आपको क्या लगता है यहाँ पर झूठ कौन बोल रहा है? कमेंट्स में डाल के जरूर यहाँ पर बताना। बट एसबीएफ को अगर आप देखेंगे करंटली उनके ऊपर eight criminal counts of charges लग चुके हैं। यूएस अटर्नी ने यहाँ पर बोला है कि ये बिगेस्ट फाइनेंशियल फ्रॉड है अमेरिकन हिस्ट्री के अंदर। यहाँ पर जो एट चार्जेस लगे हैं उसमें पर चार्ज ट्वेंटी ईयर्स का मैक्सिमम प्रिजन सेंटेंस है, जो हंड्रेड एंड सिक्सटी ईयर्स बन जाता है इन टोटल। साथ में यहाँ पर एसईसी और सीएफटीसी ने भी अलग से लॉसूट यहाँ पर फाइल किए हैं। अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे FTX का कोलैप्स वाज बिग, लेकिन चेनालिसिस की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग लूना का कोलैप्स ज्यादा डिजास्टर्स था कंपेयर टू FTX, जहां पर यूएसडी की डीपेगिंग के कारण अराउंड 20.5 बिलियन डॉलर्स यहां पर लॉस हुए थे, 33 billion dollars in case of Celsius and three Arrow Capital. FTX के कंपैरिजन में अगर हम देखेंगे तो FTX में करंटली 9 बिलियन डॉलर का लॉस हुआ है। But what do you feel, what was more disastrous, Luna का कोलैप्स या FTX का कोलैप्स? मॉनेटरी टर्म्स में नहीं, लेकिन इंपैक्ट टर्म्स में क्या लगता है आपको? अब FTX के कोलैप्स के बाद यहाँ पर यूएस सेनेट के अंदर एलिजाबेथ वॉरेन ने भी यहाँ पर एक बिल को प्रेजेंट किया जिसका नाम है digital asset anti money laundering act of 2022।
It is time for Congress to make the crypto industry follow the same money laundering rules as everyone else. That is why Senator Marshall and I introduced a bipartisan bill today that requires crypto to follow the same money laundering rules that every bank, every broker, and Western Union all have to follow today.
अब अगर इस बिल को देखेंगे तो बोला जा रहा है कि इसके अंदर कुछ हार्श गाइडलाइंस हैं। इस बिल के अकॉर्डिंग रिक्वायरमेंट रहेगी to verify customer, counter party identities, keep records और यहाँ पर रिपोर्ट भी फाइल करनी होगी regarding certain transactions involving unhosted और नॉन कस्टोडियल वॉलेट्स। साथ में ये बिल प्रोहिबिट करता है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स को digital asset mixers, privacy coins और अदर प्रिवेसी एनहांसिंग टेक्नोलॉजीज से। साथ में बैंक सीक्रेसी एक्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज को भी एक्सटेंड किया जाएगा, जहां पर हर crypto पार्टिसिपेंट के लिए केवाईसी करना मैंडेटरी होगा। इस बीएससी रूल के अंदर फॉरेन अकाउंट जो crypto में डील कर रहे हैं वो भी इंक्लूड होंगे। क्रिटिक्स का यहाँ पर ये बोलना है कि ये बिल जो है ये यूजर की प्रिवेसी जो है उसको ब्रीच करेगा एंड ये crypto इकोसिस्टम के लिए अच्छा नहीं है। साथ में इस वीक हमको Binance FUD भी देखने को मिली, जहां पर around 5.5 billion dollars in stable coin Binance से विड्रॉ हुए थे। ऑल्दो इक्विवेलेंट अमाउंट के यहाँ पर स्टेबल कॉइन्स डिपॉजिट भी हुए थे, लेकिन इन अ वे ये लग रहा था कि कहीं ना कहीं यहाँ पर Binance पे बैंक रन करने की कोशिश करी जा रही है, जहां पर in the end Binance was able to stand strong. लेकिन अगर आप देखेंगे यहाँ पर Binance की प्रूफ ऑफ रिजर्व रिपोर्ट को लेकर भी काफी क्रिटिसिज्म निकल के आया, जहां पर मेजर्स ने जिन्होंने Binance की प्रूफ ऑफ रिजर्व को ऑडिट किया था उन्होंने भी अब सारी crypto ऑडिट्स को रोक दिया है और इनफैक्ट उन्होंने यहाँ पर Binance के प्रूफ ऑफ रिजर्व का जो ऑडिट था उसका भी लिंक जो है it has been taken down. साथ में यहाँ पर मिथ्रिल जिसका MITH टोकन है उसको लेकर Binance ने अनाउंस किया कि वो यहाँ पर MITH टोकन को यहाँ पर डीलिस्ट करने वाले हैं। अगर आप मिथ्रिल को देखोगे तो उनका ट्विटर जो है वो इनएक्टिव है जनवरी 2021 से। इनफैक्ट उनकी खुद की वेबसाइट जो है इट हैज बीन डाउन।
लेकिन उन्होंने यहाँ पर 200,000 बीएनबी डिपॉजिट करे थे बाइनेंस के ऊपर लिस्टिंग के टाइम पे एज एन इंश्योरेंस। तो अब उनका ये बोलना है कि बाइनेंस ने क्योंकि डीलिस्ट कर दिया है तो ये हमारे 200,000 बीएनबी जो है वो हमको वापस यहाँ पर रिटर्न करने चाहिए, जिसको लेके यहाँ पर सीजी का रिस्पॉन्स आया कि आपकी टोकन price ट्रिगर price के लेवल से काफी नीचे है, आपकी टीम ने यहाँ पर प्रोजेक्ट को अबैंडन किया है, इसलिए बाइनेंस ने यहाँ पर सही चीज करी आपके टोकन को डीलिस्ट करके। अब नेक्स्ट मूविंग ऑन अगर हम बात करेंगे तो डोनाल्ड ट्रंप जिन्होंने bitcoin और crypto को काफी क्रिटिसाइज किया, उन्होंने भी अपने यहाँ पर एनएफटी लॉन्च कर दिए हैं। इस एनएफटी कलेक्शन के अंदर पर पीस price इन्होंने 99 डॉलर्स रखी और अभी तक 34,000 पीसेस ऑलरेडी मिंट हो चुके हैं, which comes to around 3.3 million dollars। और डोनाल्ड ट्रंप के एनएफटी के लॉन्च होने के बाद काफी लोगों का ये बोला था कि the bottom is not in, अभी हम और नीचे गिर सकते हैं क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पर एनएफटीज को लॉन्च किया है। साथ में यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप के एनएफटी को लेकर ये बोला जा रहा है कि उन्होंने यहाँ पर जो पिक्चर्स हैं वो स्टॉक फोटो से यहाँ पर कॉपी करके बनाई है। बाकी नेक्स्ट फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को FOMC की मीटिंग के अंदर उन्होंने इस बार 50 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट को इंक्रीज किया। अब नेक्स्ट यहाँ पर FOMC की मीटिंग होगी फर्स्ट फेब 2023 के अंदर। इस साल के अंदर अगर हम टोटल देखेंगे तो 425 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट को इंक्रीज किया गया। यूएस के नवंबर सीपीआई नंबर 7.1% पे आए, जहां पर previously it was 7.7% and expected rate was 7.3%। साथ में इंडिया के सीपीआई नंबर्स 5.88% पे आए for the month of November. Interest rate also fell below 6% for the first time in 2022, जहां पर एक्सपेक्टेशन थी 6.4% की। बाकी 1% टीडीएस के इंट्रोडक्शन को ऑलमोस्ट एक साल हो चुका है एंड उसके अकॉर्डिंग यहां पर रिसेंटली एक रिपोर्ट निकल के आई है जहां पर यह बोला जा रहा है कि 60.46 करोड़ यहां पर डिपॉजिट हुए एज टीडीएस। दैट मींस कि टोटल यहां पर इंडिया के अंदर 6000 करोड़ का ट्रेडिंग वॉल्यूम जनरेट हुआ। उसमें से 43 करोड़ यहां पर कॉइन डीसीएक्स का बोलना है कि उन्होंने अलोन यहां पर डिपॉजिट करें। साथ ही में इस वीक फिर से यहां पर news निकल के आई जहां पर फाइनेंस मिनिस्टर ने यह बोला कि आरबीआई का अभी भी ये व्यू पॉइंट है कि crypto को भैया कंप्लीटली यहां पर बैन करो, लेकिन उनका बोलना यहां पर यह था कि अगर वो बैन करना भी है तो ग्लोबल कॉर्पोरेशन की यहां पर जरूरत है, जो इन अ वे अगर आप देखोगे यहां पर पॉसिबल नहीं है। तो होपफुली यहां पर आने वाले टाइम के अंदर जब जी ट्वेंटी की मीटिंग होती है इंडिया के अंदर, वहां पर कुछ पॉजिटिव crypto रेगुलेशन जो है यहां पर निकल के आए। बाकी इस वीक बीसीबीएस ने यहां पर अपनी रिपोर्ट के अंदर पब्लिश किया कि बैंक्स यहां पर 2% के अंदर crypto एक्सपोजर रख सकते हैं for certain assets and it is better अगर वो 1% के नीचे यहां पर रखे। और ये रूल जो है फर्स्ट जनवरी 2025 से इंप्लीमेंट हो सकते हैं। करंटली अगर आप देखेंगे बीसीबीएस के अकॉर्डिंग अराउंड 19 बैंक्स ने रिपोर्ट किया कि कितना उनका crypto एक्सपोजर है और वो टोटल बन जाता है यहां पर अराउंड 9.2 बिलियन डॉलर्स का। दैट मींस कि बैंक का अभी ओवरऑल 0.01% ही एक्सपोजर है crypto के अंदर। बाकी नेक्स्ट मूविंग ऑन, माइनर्स जो है अभी एक्सट्रीम स्ट्रेस के अंदर चल रहे हैं, जहां पर माइनर्स का रेवेन्यू 2021 के अंदर 15 बिलियन डॉलर्स था, वही अब यहां पर 2022 के अंदर 9.2 बिलियन डॉलर्स का रह गया। ये अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट 41% डिक्रीज हमको देखने को मिला है रेवेन्यू के अंदर। साथ में माइनर्स ने यहां पर 3.8% लेस BTC माइन की है compare to 2021 and currently 1.8 million BTC are being held by miners. ये लोएस्ट है सिंस नवंबर 2021। लेकिन फिर भी अगर आप इन सारी चीजों को देखने के बाद bitcoin का हैश रेट देखेंगे तो it is still going strong. तो ये हो गए इस वीक के इंपॉर्टेंट news और इवेंट्स। अब नेक्स्ट हम यहां पर देखते हैं इस वीक के टॉप गेनर्स और टॉप लूजर्स।
अब बारी है fun fact of the week की। क्या आपको पता है Hal Finney first bitcoin user थे who is also widely believed to be Satoshi Nakamoto. Hal Finney अगर आप देखेंगे कुछ ब्लॉक्स अवे रहते थे from a guy named Dorian Satoshi Nakamoto, जिनको एक शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए काफी लोगों ने सतोशी नाकामोटो मान लिया था, लेकिन बाद में ये प्रूव हुआ कि वो सतोशी नाकामोटो यहाँ पर है नहीं। बट इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, जिस इंसान ने फर्स्ट bitcoin ट्रांजैक्शन किया यहाँ पर सतोशी नाकामोटो के साथ, वो यहाँ पर कुछ ब्लॉक्स अवे रहता है एक ऐसे इंसान के घर से जिसका नाम डोरियन सतोशी नाकामोटो है। आपको क्या लगता है, आपके अकॉर्डिंग कौन है सतोशी नाकामोटो? तो गाइस ये हो गए इस बार की Weekly updates. आपके क्या व्यू पॉइंट्स हैं यहाँ पर bitcoin और मार्केट को लेके, do let us know in the comments. And अगर आपको Weekly update अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक करिए एंड सब्सक्राइब करिए, that is the only thing that keeps us motivated. बाकी मिलेंगे हम अगले updates के अंदर, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.